ओम शांति। 27 जून 2021 की अव्यक्त मुरली से होमवर्क। आज की अव्यक्त मुरली है नंबर वन पूज्य बनने की अलौकिक विधि। तो आज संडे है, आज हम बाबा को पिता के रूप में याद करेंगे। पारलौकिक पिता हमें सर्व शक्तियों से संपन्न बना रहे हैं और अलौकिक पिता अपनी विशेषताओं का वर्षा हमें दे रहे हैं। तो आज सारा दिन इस स्वमान में रहेंगे, मैं डबल पूज्य आत्मा हूँ। ऐसा महान इस संगम पर बाबा हमें आकर बनाते हैं। तो अलौकिक पूज्य बनने की विधि से पहले हमें नंबर वन विशेष आत्मा बनना है। आज हम अपने अंदर इन विशेषताओं को चेक करेंगे और देखेंगे कहाँ तक ये विशेषता मेरे जीवन में है। नंबर वन विशेष आत्मा उसे कहते हैं जो गुणग्राही हो। बाप की विशेषताओं को, ब्राह्मण परिवार की विशेषताओं को देखकर अपने जीवन में धारण कर विशेष बनना ही नंबर वन विशेष आत्मा है। और विशेषताओं का महत्व दूसरों को सुनाकर दूसरी आत्माओं को भी विशेष बनाना, ये नंबर वन विशेष आत्मा की विशेषता है। दूसरी विशेषता है कि जो भी आज हम अपने अंदर की विशेषताओं की लिस्ट बनाएं कि मैंने अपनी विशेषताओं को ईश्वरीय कार्य में कहाँ तक लगाया है। जब हम अपनी विशेषताओं को ईश्वरीय कार्य में लगाते हैं, अर्थात धरनी में बीज डालते हैं, तो बीज का विस्तार होता है, तो विस्तार से फल निकलता है। जो हमें अपनी विशेषताओं को सेवा में लगाकर सफलता का फल मिला, अब उसको चेक करना है, उसमें मैंपन का, माया का, चिड़िया का कीड़ा तो नहीं लगा हुआ, मैंपन से मुक्त है। अगर उस विशेषता से जो सफलता हुई उससे मैंपन से मुक्त है, तब हम सर्व ब्राह्मणों के दिल में, दिल से सच्चे स्नेह को प्राप्त कर सकते हैं। तो मैंपन से मुक्त होने के लिए, नंबर वन विशेष आत्मा बनने के लिए सदा ये स्मृति में रहे कि ये विशेषता ब्राह्मण जीवन की देन है और बाप की देन है। तब हम मैंपन से मुक्त रह सकते हैं। तब हम इस संगम पर अलौकिक पूज्य बन सकते हैं। अलौकिक पूज्य की निशानी बताई, सर्व ब्राह्मणों से सच्चे दिल का रिगार्ड, सच्चे दिल का स्नेह मिले। एक रिगार्ड होता है कि हमें मर्यादा प्रमाण और स्टेटस के प्रमाण मिलता है, और एक दूसरा स्नेह होता है जो हमें सच्चे दिल से मिलता है। तो अलौकिक विधि क्या बताई है? वो विधि है जैसे भक्ति में आरती गाते हैं, कीर्तन गाते हैं, धूप चलाते हैं और उसके बाद माला पहनाते हैं। तो जो ऐसा सच्ची स्नेही संगम पर आत्मा होगी तो उसको सच्चे स्नेह की आरती का ये उसकी यादगार होगी जो भविष्य में आरती गाते हैं, क्योंकि सबके दिलों का सच्चा स्नेह मिलता है। वो आत्मा सबको बाबा के ऊपर बलिहार कराती है और खुद भी बलिहार जाती है, तो इसलिए उसके आरती में जो पूजा की विधि है कि मूर्ति के गले में हार डाला जाता है। फिर उस आत्मा से लोगों को प्राप्ति होती है तो प्राप्तियों का कीर्तन, इसलिए भक्ति में मूर्ति के आगे कीर्तन किया जाता है। फिर उस आत्मा से को सभी आत्माओं से दुआएं मिलती है, तो इसलिए शुभ भावना का दीपक जलाया जाता है। तो ऐसी आत्मा सदा ही संगम पर स्मृति स्वरूप रहती है, इसलिए भक्ति मार्ग में मूर्ति को तिलक लगाया जाता है। तो ये अलौकिक विधि है पूज्य बनने की। तो आज हम सारा दिन चेक करें कि ये विशेषताएं मेरे में हैं, तो मेरा आज सारा दिन हर संकल्प, हर कर्म, हर बोल कमाल करने वाला हो। ये अविनाशी ब्राह्मण जीवन है, इसमें ये विशेषताएं हमने अपने जीवन में धारण करनी है। तो आज इन बातों पर अटेंशन देंगे। ओम शांति।